Hello students, welcome to my YouTube channel Chemistry BUZZz. Myself Ashish Bhaskar, Senior Chemistry Faculty of Chartered Group of Institution. बच्चों आज हम लोग बात करेंगे NATURE OF NITRATE SALT को लेके, जहां बच्चों हम लोग बात करेंगे डिकम्पोजिशन के बारे में, कंबशन के बारे में बात करने वाले हैं। तो ALKALI METALS की जब बच्चों हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे बच्चों आपका सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम और बच्चों आपका लिथियम, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये होता है, क्वेश्चन जैसे मैं बोलूँ कि why does lithium nitrate decompose differently. एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि जो लिथियम NITRATE है वो आपका डिफरेंटली डिकम्पोज क्यों होता है, है ना, डिफरेंटली डिकम्पोज क्यों होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार आपको डिस्कस किया जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही बेसिक से कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि बच्चों जैसे हम बात करते हैं लिथियम को छोड़ के, लिथियम का बच्चों diagonal relationship होता है बच्चों मैग्नीशियम के साथ, ठीक है, हम लोग प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं। तो बच्चों मैग्नीशियम NITRATE और लिथियम NITRATE लगभग एक जैसे ही बच्चों आपके डिकम्पोज होते हैं। तो बच्चों यहाँ पे आपका लिथियम को भी छोड़ दो, उसके बाद बच्चों आपको जो सोडियम है, पोटेशियम है, रुबिडियम है, सीजियम है, ठीक है। तो इनके बच्चों अगर NITRATE को हम डिकम्पोज करेंगे और डिकम्पोज करेंगे तो बच्चों जो टेम्परेचर का रेंज होता है बेटा NITRATE SALT की जो आपका डिकम्पोजिशन है बच्चों फोर सेवेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस से सिक्स फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, बेटा किस केस में, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, इन केसेस के अंदर बच्चों यहाँ पे आपका जो टेम्परेचर रहेगा फोर सेवेंटी फाइव से सिक्स फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, मतलब काफ़ी हाई टेम्परेचर है, ठीक है। तो इस टेम्परेचर की रेंज हम रखेंगे तो बच्चों यहाँ से आपका जो आपके सोडियम का NITRATE है, पोटेशियम का NITRATE है, रुबिडियम का NITRATE है, सीजियम का NITRATE है। तो बच्चों लिखा है मैंने M N O three general form, इसको हम डिकम्पोज करेंगे। टेम्परेचर की बच्चों रेंज ये है और यहाँ से बच्चों मिलेगा आपका एम एन ओ टू मिलेगा, राइट। एम एन ओ टू आपका मतलब यहाँ पे जो मिलेगा नाइट्राइट, बेटा ये NITRATE था, NITRATE से बच्चों क्या मिला नाइट्राइट, मतलब यहाँ बच्चों जुड़ेगा आपका आई टी ई, ठीक है। एन ओ टू बच्चों आपका है ना माइनस वन में जाएगा तो आई टी जोड़ा जाएगा बेटा। ए, आपका यहाँ पे एम एन ओ थ्री मतलब लास्ट में ए टी आएगा आपका सफिक्स, ठीक है। तो NITRATE से बच्चों नाइट्राइट और बच्चों यहाँ से ऑक्सीजन गैस आपकी रिलीज होती है, क्लियर है। और अब आते हैं बच्चों सेकंड पॉइंट पे, लिथियम NITRATE पे। तो लिथियम NITRATE डिफरेंट, अ, तरीके से डिकम्पोज क्यों होता है, तो उसके पीछे रीजन, रीजन आपका वही है, साइज। साइज बच्चों तो आपका लिथियम का पता है बड़ा सबसे छोटा होता है ALKALI METALS के अंदर। साइज छोटा होगा तो चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगी, चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगी तो लिथियम जो कैटायन है बेटा उसके पास जो पोलराइजिंग है, है ना, पोलराइजिंग कैपेसिटी ये आपकी मैक्सिमम होगी। तो लिथियम का साइज छोटा है तो चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगी बच्चों, कौन सी पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी या पॉजिटिव चार्ज फील्ड आपका मैक्सिमम होगा। तो इसका मतलब बच्चों यहाँ पे पोलराइजिंग कैपेसिटी आपकी मैक्सिमम होगी। जब पोलराइज, पोलराइजिंग कैपेसिटी मैक्सिमम होगी, और ये भी ध्यान रखने वाली बात होती है कि लिथियम के NITRATE को बच्चों हम डिकम्पोज करते हैं तो यहाँ जो टेम्परेचर होता है इट इज़ अराउंड 500 डिग्री सेल्सियस, मतलब काफ़ी हाई टेम्परेचर रहता है यहाँ, है ना। तो अराउंड बच्चों 500 डिग्री सेल्सियस पे बच्चों आपका यहाँ पे जो, आ, लिथियम का जो आपका NITRATE है वो बच्चों आपका यहाँ पे ब्रेक करेगा। और ब्रेक करने से बच्चों लिथियम का नॉर्मल ऑक्साइड क्यों बनाएगा? क्योंकि लिथियम के चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम है। तो लिथियम बच्चों आपके पास तीन ऑप्शन है, सुपर ऑक्साइड, परऑक्साइड और बच्चों आपका यहाँ पे नॉर्मल ऑक्साइड। तो लिथियम बच्चों आपके नॉर्मल ऑक्साइड जो स्मॉल साइज का आपका एनाइन है ऑक्साइड ऑक्सीजन का, उसके साथ आसानी से कंबाइन करता है और लिथियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। और बच्चों यहाँ से आपको NO2 gas release करता है और प्लस बच्चों आपकी जो ऑक्सीजन गैस है वो आपकी रिलीज करता है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। ध्यान देने वाली बात यह है कि लिथियम के जो आपके NITRATE हैं वो 500 डिग्री सेल्सियस पे अराउंड आपका हीट करेगा, हाई टेम्परेचर रहता है। और Li2O बनाता है क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे आपका बाकी अगर आप देखोगे कि सोडियम के, पोटेशियम के, रूबिडियम के और सीजियम के डिफरेंट आपके जो ऑक्साइड्स हैं या सुपर ऑक्साइड या परऑक्साइड्स हैं क्यों फॉर्म नहीं होते हैं? क्योंकि बच्चों यहाँ पे आपका जो एम एन ओ थ्री है, जो आपका सोडियम है, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, ये बेटा काफ़ी हाई, मतलब आप क्या है कि आप टॉप टू बॉटम जैसे ट्रेवल करोगे तो आप टॉप टू बॉटम ट्रेवल करने पे बच्चों कहीं ना कहीं इनकी जो आपकी लेटेस्ट एनर्जी है बेटा, लेटेस्ट एनर्जी की वैल्यू बच्चों इंक्रीज कर दी जाती है। तो लेटेस्ट एनर्जी की वैल्यू इंक्रीज करेगी, मतलब सीजियम NITRATE को बेटा हाई टेम्परेचर है, that is around 650 degree Celsius. तो अब जो लिथियम वाला है उसका एक्सेप्शनल बिहेवियर है, है ना, तो वो बच्चों आपका 500 डिग्री सेल्सियस के अराउंड आपका हीट होगा और लिथियम का नॉर्मल ऑक्साइड बनाएगा, NO2 gas release करेगा, ऑक्सीजन गैस रिलीज करेगा, राइट। और वैसे एक ये भी होता है कि बेटा आपके NITRATES हैं या सल्फेट्स हैं, है ना, ये बेटा जनरली क्या होते हैं, ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं, बेटा एक्सप्लोजिव के तरीके से काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ बच्चों और इसको इसको हम लोग बेटा जो भी करते हैं कंट्रोल्ड रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, क्योंकि एक्सप्लोजन के तरीके से बच्चों बाद में ये ऑक्सीजन जो निकल रहा है वो ऑक्सीजन बच्चों काफ़ी फास्ट निकलता है, तो यहाँ पे एक्सप्लोजिव आपका ना हो जाए, इसको हम कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन प्रोसेस यहाँ पे हम कराते हैं। तो यहाँ से आपका जो लिथियम NITRATE है वो L A two O, N O two और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो गया। और बाकी के आपके जो बच्चों NITRATE होंगे सोडियम का, पोटेशियम का, रूबिडियम का, सीजियम का, ये बच्चों आपका जैसे आप बढ़ते जाओगे डाउन the group तो बेटा कहीं ना कहीं टेम्परेचर की वैल्यू भी आपकी बढ़ती जाती है। क्लियर है? तो एक बच्चों आपकी रेंज है 475 से 650 डिग्री सेल्सियस पे ये हीट किए जाते हैं NITRATE. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर बच्चों आपका सोडियम का NITRATE है, इसको बच्चों में हीट करते हैं that is around 380 degree Celsius से बच्चों मोर होता है, ठीक है। तो सोडियम का बच्चों यहाँ पे आपका NITRATE है, इसको मैं हीट करता हूँ तो बच्चों आपको मिलता है N A N O two plus बच्चों ऑक्सीजन गैस आपकी यहाँ से रिलीज होती है। तो ये जो एन ए एन ओ टू बच्चों रेसिड्यू मिलता है, ये बेटा आपका white and pale yellow solids आपको मिलेगा, और व्हाइट और व्हाइट बोल सकते हैं, पेल येलो सॉलिड्स भी इसको बहुत जगह बोला जाता है। फिर फर्दर बच्चों इसको अगर हम हीट कर देते हैं, यहाँ बच्चों टेम्परेचर थोड़ा सा आपको और हाई टेम्परेचर चाहिए, मतलब मोर देन आपको जो 380 से ऊपर और अधिक आपको टेम्परेचर चाहिए, तो यहाँ से बच्चों मिलता है आपका N A two O, N O plus आपका एन ओ टू। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि बच्चों N A N O three decompose होता है तो आपका एन ए एन ओ टू बनेगा और आपका oxygen gas. N N O two मतलब आपको व्हाइट और पेल येलो आपको सॉलिड्स आपको रेसिड्यू फॉर्म में मिलेगा। और एन एन ओ टू को बच्चों हम डिकम्पोज करते हैं तो यहाँ से आपका एन ओ टू ओ का फॉर्मेशन होगा और एन ओ का बेटा एन ओ गैस रिलीज होगी और आपकी एन ओ टू गैस भी यहाँ से रिलीज होती है।
यहाँ पे पूछते हैं इस तरीके से कि अगर आपको डिफरेंस देखना है कि जैसे आपका सोडियम का, पोटेशियम का, रुबिडियम का, सीजियम का अगर आपका NITRATE है तो कैसे पता चलेगा आपको कि लिथियम का NITRATE आपको मैंने दे के दे के रखा है या फिर मैंने आपको अदर ALKALI METALS का NITRATE आपको दे रखा है। तो उसको समझने के लिए बस इतना है कि आप उसे डिकम्पोज करो। डिकम्पोज करने पे अगर बच्चों आपको ब्राउन फ्यूम्स मिल रहा है, देखो NO2, ये जो गैस आपको निकल रही है वो only in case of lithium NITRATE निकल रही है, but in other cases like sodium, potassium, rubidium, caesium, वहाँ बच्चों आपको NO2 gas नहीं मिलेगी। इसका मतलब जहाँ पे आपको ब्राउन फ्यूम्स आपको दिखेंगे तो डेफिनेटली बच्चों वहाँ पे क्या होगा, लिथियम NITRATE होगा। बाकी बच्चों अगर आपको व्हाइट फ्यूम, आपको सॉरी ब्राउन फ्यूम्स नहीं मिल रहा है तो डेफिनेटली वहाँ पे आपका सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम का या फिर सीजियम का आपका NITRATE होगा। नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे, ये आपके कॉम्प्रेसिव क्वेश्चन आते हैं जेईई एडवांस के अंदर, यहाँ से क्वेश्चंस। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों NATURE OF SULPHATE SALT। तो NATURE OF SULPHATE SALT के बारे में स्टडी करते हैं। तो यहाँ बच्चों क्या है, आपको ध्यान देना है बस लिथियम का सल्फेट, लिथियम का सल्फेट तो लिखा है बच्चों इसको छोड़ देना है, मतलब except lithium sulphate other alkali metals sulphate salt do not decompose even at high temperature. ठीक है, मतलब लिथियम का जो सल्फेट है उसको छोड़ दो, बाकी आपका sodium, next potassium, next rubidium, next caesium, अगर बच्चों इनके अगर आपके सॉल्ट होंगे तो इनके अगर आपके SULPHATE SALT होंगे तो उनको हाई टेम्परेचर पे सप्लाई करोगे तो भी आपके ब्रेक नहीं करते हैं। What is the reason? Reason is very simple, because of lattice energy. तो बेटा डाउन द ग्रुप जाने पर लैटिस एनर्जी की वैल्यू बढ़ती जाएगी और बच्चों जो आपका आयोनिक बॉन्ड है वो आपका स्ट्रॉन्ग होता जाएगा, बिकॉज आपका सल्फेट बिगर साइज कटाइन आपका एनायन है और आपका जो डाउन द ग्रुप जाने पे कटाइंस का साइज है बच्चों डेफिनेटली इंक्रीज करता है in case of ALKALI METALS। इसका मतलब बच्चों लिथियम सल्फेट आपका डिकम्पोज कर जाएगा और बाकी के स-, जो आपके सल्फेट हैं वो हाई टेम्परेचर पे भी डिकम्पोज नहीं करते हैं। तो जैसे बच्चों हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि भाई लिथियम का सल्फेट अगर इसको हम डिकम्पोज करेंगे तो क्या-क्या आपका फॉर्म होता है। तो बच्चों यहाँ पे बनेगा L I two S O four lithium sulphate. इसको बच्चों हम लोग हीट करते हैं तो यहाँ से आपको मिलता है एल आई टू ओ। बेटा ऑक्साइड क्यों बना है? लिथियम बच्चों ऑक्साइड को ही बच्चों 99% फॉर्म करता है because of stability, stability reason की वजह से, ठीक है। प्लस बच्चों यहाँ से सल्फेट है तो इसका मतलब बच्चों यहाँ से आपकी एस ओ थ्री गैस यहाँ से आपकी रिलीज होगी, ठीक है। अब एस ओ थ्री है तो फर्दर अगर बच्चों इसको हम और हीट यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं एल आई टू ओ को, एल आई टू ओ तो बच्चों फॉर्म हो चुका है। क्वेश्चन है कि एल आई टू को हीट मिलेगी, भाई पूरे आपके सॉल्यूशन में तो एल आई टू ओ भी होगा और आपका एस ओ थ्री भी होगा, ट्राइऑक्साइड भी होगा सल्फर का। तो जब हीट करेंगे तो एल आई टू ओ पे बच्चों कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बिकॉज ये तो बच्चों आपका स्टेबल हो चुका है, इसकी स्टेबिलिटी बच्चों मैक्सिमम हो चुकी है।
अब एसओ थ्री है बच्चों, वो आपका डिकम्पोज करेगा बेटा, यहाँ पे हम यूज करते हैं हाई टेम्परेचर, ये बच्चों डिकम्पोज करेगा और यहाँ से बनाएगा आपका एसओ टू गैस रिलीज करेगा, प्लस आपका half moles of oxygen gas भी रिलीज करेगा। तो जो ऑक्सीजन गैस रिलीज हो रही है इसकी वजह से बच्चों हम बोल सकते हैं एक्सप्लोजिव। तो एक्सप्लोजिव जो बेटा ऑक्सीजन गैस निकलती है वो काफ़ी तेज़ी से निकलती है, तो इसको भी हम कंट्रोल प्रोसेस के थ्रू ही कराते हैं। नेक्स्ट पॉइंट होता है ऑर्डर ऑफ सॉल्युबिलिटी को लेके। तो नेक्स्ट हेडिंग होगी बच्चों ऑर्डर ऑफ सॉल्युबिलिटी। तो order of solubility of sulphates की बात करेंगे, मेटल सल्फेट्स के, एल्कली मेटल सल्फेट के, तो बच्चों आपका जो L I two S O four है बेटा सॉल्युबिलिटी किसके साथ, वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, ठीक है। तो L I two S O four obviously बच्चों आपका लेस आपकी सॉल्युबिलिटी रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट बच्चों N A two S O four, next आपका आएगा K two S O four, next one is R B two S O four and last होगा आपका C H two S O four. तो this is a order of solubility, ठीक है। तो डाउन द ग्रुप जाने पे आपके यहाँ पे सॉल्युबिलिटी क्या होगी, इंक्रीज करेगी, ठीक। ये हो गया आपके ऑर्डर ऑफ सॉल्युबिलिटी का कॉन्सेप्ट। diagonal relationship, ठीक है। diagonal relationship बच्चों हम लोग बात करेंगे ALKALI METALS में लिथियम के साथ बच्चों क्या, मैग्नीशियम, ठीक है। मैग्नीशियम बच्चों आपके सेकेंडरी का एलिमेंट है, alkaline earth metal, lithium is alkali metals. तो ये जो बच्चों diagonal relationship जो आपका ये जो कॉन्सेप्ट डेवलप होता है उसके पीछे रीजन बच्चों सिर्फ होता है पोलराइजिंग पावर। जिन एलिमेंट्स की बच्चों आपकी, अ, डायगोनल, बेटा देख सकते हो यहाँ पे आपका ये डायगोनल है, ठीक है, दिस इज डायगोनल। तो बच्चों diagonal relationship बेटा तब आपका, अ, सेम बोला जाता है, ये जो रिलेशन तब आपका काम करता है किसी भी एलिमेंट के साथ दूसरे एलिमेंट का, जब बच्चों दोनों एलिमेंट की पोलराइजिंग पावर कैसी हो, सेम हो। पोलराइजेशन, पोलराइजिंग पावर को बच्चों हम लोग बोलते हैं चार्ज बाई साइज रेशियो, ठीक है, चार्ज बाई साइज रेशियो। तो वैसे भी पता है कि बच्चों डाउन द ग्रुप अगर मैं आऊँगा तो डाउन देखो, अगर मैं, आ, अगर मैं बेटा ऑब्वियसली बच्चों लिथियम आपके, आ, आ, सेकेंड पीरियड का एलिमेंट है, मैग्नीशियम की अगर बच्चों बात करेंगे तो आप देख सकते हो, तो ये जो मैग्नीशियम बच्चों आपके, आ, थर्ड पीरियड के एलिमेंट जाएगा तो कहीं ना कहीं आपका जो साइज़ होगा वो आपका इंक्रीज़ करेगा। लेकिन आपको ये पता है कि साइज़ की वैल्यू अगर आपकी इंक्रीज़ कर रही है तो चार्ज डेंसिटी भी तो कम हो रही है। भाई लिथियम के साथ क्या है, चार्ज डेंसिटी की वैल्यू अधिक है लेकिन साइज छोटा है। मैग्नीशियम तरफ अगर आप जा रहे हो तो वहाँ पे क्या है बेटा, चार्ज जो, जो हम बात करते हैं चार्ज, तो चार्ज की वैल्यू कम हो रही है लेकिन साइज बच्चों क्या इंक्रीज करेगा। तो एक्चुअली में जो आपका टोटल जो चार्ज बाई साइज रेशियो आएगा वो दोनों का क्या आएगा, सेम आएगा ना। तो ये बच्चों आपका प्रॉपर रीजन होता है, या बेटा हम लोग बोल सकते हैं पोलराइजिंग पावर।
सेम होने की वजह से तो पोलराइजिंग पावर एक्चुअली थी चार्ज बाई साइज रेशियो, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे diagonal relationship का मतलब है बेटा बहुत सारी प्रॉपर्टीज दोनों की मैच करेंगे। जैसे बच्चों पहली प्रॉपर्टी एटॉमिक साइज, एटॉमिक साइज की बात करेंगे तो लिथियम की बच्चों वैल्यू होती है one point three four angstrom और बच्चों मैग्नीशियम की वैल्यू नियर अबाउट होती है one point three six angstrom. मतलब दोनों वैल्यूज बच्चों काफ़ी क्लोज है, देख सकते हो साइज दोनों का सेम है। नेक्स्ट आयोनिक साइज के बारे में बात करेंगे तो लिथियम प्लस जो है बेटा इसकी वैल्यू आती है आपकी zero point six zero angstrom और मैग्नीशियम प्लस टू बेटा आपको मिलेगा डायटोमिक, ये बेटा आपको मिलेगा zero point six five angstrom, ठीक है। ये भी काफ़ी क्लोज वैल्यूज है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपका नहीं है, नॉट मच डिफरेंट। नेक्स्ट बच्चों आता है पोलराइजिंग पावर। पोलराइजिंग पावर बच्चों अभी हमने देखी है तो पोलराइजिंग पावर भी बच्चों क्या होती है आपके चार्ज बाई साइज रेशियो, वो भी आपके लगभग सेम होती है। लिथियम और मैग्नीशियम को लेके हम बात कर रहे हैं, दोनों की आयोनिक रेडियस को हम लेके बात करते हैं। आयोनिक चार्ज से आयोनिक रेडियस, क्या बच्चों आयोनिक चार्ज मतलब जो कैटाइन्स है उनका चार्ज वैल्यू और बच्चों जो रेडियस, आपके सामने चार्ज भी दे रखा है रेडियस भी दे रखी है, आप निकाल सकते हो। बेटा लिथियम का चार्ज बच्चों कितना है zero point six zero divide by one point three zero आप करना है। नेक्स्ट बच्चों मैग्नीशियम में जीरो पॉइंट सिक्स फाइव, मतलब देखो बच्चों यहाँ पे आपका ये जो वैल्यूज आपको दिख रही है ना, आप इससे बच्चों ऊपर आप यहाँ डिवाइड करोगे वन पॉइंट थ्री सिक्स, तो कहीं ना कहीं आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो आपके लगभग आपकी वैल्यूज़ क्या होंगी, सेम निकल के आएंगी, ठीक है, उसके साथ साथ, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं बेटा कि लिथियम की हम बात करते हैं बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की। तो ये बेटा वैल्यू आपको पता है, मैंने जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पीरियोडिक टेबल में पढ़ाया था तो लिथियम की बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है, वन। मैंने बताया था बेटा पहला एलिमेंट मैंने डिस्कस किया था, फर्स्ट आपका मेटल इसके वन रहेगा, लिथियम से मैंने स्टार्ट किया था। और मैग्नीशियम का बच्चों होता है वन पॉइंट टू जीरो, बहुत ही आ, आपका स्मॉल डिफरेंस है, ठीक है, ये भी काफ़ी क्लोज है। नेक्स्ट बच्चों लिथियम और मैग्नीशियम बच्चों दोनों ही हार्ड मेटल्स होते हैं, इंडस्ट्री के अंदर बच्चों यूज़ करने को मिलता है। नेक्स्ट बच्चों पॉइंट आता है, अब अगर बच्चों मैं वाटर मॉलिक्यूल्स यूज़ करूँगा तो वाटर मॉलिक्यूल्स को बच्चों ये क्या करते हैं, लिथियम और मैग्नीशियम ये बच्चों डिकम्पोज करते हैं। और डिकम्पोज करने बच्चों यहाँ से H plus और आपका हाई टेम्परेचर बच्चों हाई टेम्परेचर पे है ना ऑन हीटिंग, ये बेटा <clears throat> दोनों ही metals decompose the water only on heating. तो बच्चों यहाँ से H plus, यहाँ से आपको OH माइनस, मतलब H plus बच्चों H टू गैस में कन्वर्ट होगा और ये बेस को रिप्रेजेंट करेगा। नेक्स्ट बच्चों पॉइंट आता है कि अगर बच्चों यहाँ पे मैं ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता हूँ तो यहाँ से आपको मिलता है मोनोऑक्साइड, ठीक है, लिथियम का और बच्चों यहाँ से मैग्नीशियम का। तो नेक्स्ट पॉइंट बच्चों आएगा, ये दोनों ही आपके देखो सेम प्रॉपर्टीज होल्ड कर रहे हैं, मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन करते हैं। इसके बाद बेटा लिथियम का हाइड्रोक्साइड हो या मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड हो, दोनों ही बच्चों कैसे होते हैं, weak base, both are weak base, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों लिथियम का क्लोराइड हो और magnesium chloride L I C L और M G C L two, ठीक है, both are covalent in nature, दोनों ही बेटा कोवेलेंट कैरेक्टर को होल्ड करते हैं, ठीक है, और दोनों ही कोवेलेंट कैरेक्टर को होल्ड करते हैं तो हम बोल सकते हैं hence are soluble in organic solvent, ठीक है, like alcohol and pyridine. Next बच्चों बात करेंगे लिथियम और मैग्नीशियम अगर बच्चों आपके एन टू गैस से अगर बच्चों कंबाइन करेगा तो यहाँ से बच्चों बनाता है nitrites L I three N और बच्चों यहाँ से M G three N two. तो कहीं ना कहीं बच्चों यहाँ पे देखो दोनों जगह नाइट्राइट का ही फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये, ये कुछ ऐसी वैल्यूज हैं जिसके बेस पे हम बोल सकते हैं, आ, कुछ और भी वैल्यूज हैं अभी डिस्कस करेंगे कि बच्चों यहाँ पे आपका जो, जो रिलेशन है इन बिटवीन लिथियम मैग्नीशियम वो काफ़ी आपका क्लोज है, क्योंकि बेटा मैक्सिमम जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज हैं आपकी जैसी निकल के आ रही हैं, ठीक है। ओके, चलते हैं कुछ और प्रॉपर्टीज़ पे। Relationship की प्रॉपर्टी में बच्चों लिथियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट्स, फ्लोराइड्स और ऑक्सलेट, ठीक है, और बच्चों फॉस्फेट। लिथियम और मैग्नीशियम के बच्चों कार्बोनेट्स, फ्लोराइड्स, ऑक्सलेट और फॉस्फेट, ये बच्चों आपके लेस सोल्यूबल रहते हैं वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे आपका जो दो रीज़न होता है, अगर मैं सॉल्युबिलिटी के बारे में बताऊँ तो बच्चों एक रीज़न होता है लैटिस एनर्जी, सेकेंड बच्चों होता है हाइड्रेशन एनर्जी, ठीक है। अगर बच्चों आपकी लैटिस एनर्जी मैक्सिमम हो गई तो वहाँ पे बच्चों वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ आपका सॉल्युबिलिटी नहीं होगी, मतलब लैटिस एनर्जी की वैल्यू ग्रेटर होगी बेटा अगर हाइड्रेशन एनर्जी से, तो बच्चों आपका सॉल्युबिलिटी नहीं होगी। और अगर बच्चों मैं रिवर्स करके बोलूँ कि अगर हाइड्रेशन एनर्जी की वैल्यू ज़्यादा हो जाती है लैटिस एनर्जी से तो आपकी सॉल्युबिलिटी डेफिनेटली हो गई, ठीक है। तो इन केसेस के अंदर बच्चों लैटिस एनर्जी की वैल्यू जो आपकी जनरली रहती है। और दूसरा मैं आपको बताऊँ एक पॉइंट और कि बच्चों यहाँ पे आपका जो बात करते हैं कोवालेंट करेक्टर और बच्चों बात करते हैं यहाँ पे आयोनिक करेक्टर, तो कहीं ना कहीं वाटर मॉलिक्यूल्स बच्चों कैसा आयोनिक है, पोलर इन नेचर है, है ना। तो ये मॉलिक्यूल्स बच्चों पोलरिटी होल्ड करते हैं बट बहुत ही लेस अमाउंट में करते हैं, वो डिपेंड करता है बच्चों बॉन्डिंग के ऊपर, ठीक है, कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स बच्चों यहाँ पे आपके शिफ्ट हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चा जनरली आपका आंसर जो टिक करना होगा वो lattice energy is greater as compare to hydration energy. तो बच्चों सॉल्युबिलिटी यहाँ पे मतलब स्पेंगली सॉल्युबल रहते हैं, लेस सॉल्युबल रहते हैं वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ। नेक्स्ट हाइड्रोक्साइड्स एंड कार्बोनेट्स, अगर बच्चों इसको हम हीट करते हैं ऑन हीटिंग तो बच्चों दोनों दोनों देते हैं बच्चों मोनोऑक्साइड, मतलब लिथियम का और मैग्नीशियम अगर बच्चों हाइड्रोक्साइड या कार्बोनेट्स हैं उनको हीट करते हैं तो बेटा हम लोग पहले पहले देख चुके हैं, तो बच्चों आपको मिलता है मोनोऑक्साइड। अगर बच्चों लिथियम मैग्नीशियम का अगर बच्चों NITRATES आपको मिलता है तो इसको हीट करते हैं तो बच्चों वहाँ से NO2 gas, मतलब बेटा आपको ब्राउन फ्यूम्स मिलेंगे, ऑक्सीजन गैस मिलेगी और बच्चों उनके रिस्पेक्ट टू ऑक्साइड्स भी आपको मिलेंगे। वो भी बच्चों कौन से, मोनोऑक्साइड आपको मिलेंगे। Now comes to next point, extraction of alkali metals. Alkali metals को बच्चों हम लोग एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं? वैसे बच्चों जो भी आपके ALKALI METALS हैं वो बेटा डिफरेंट और के साथ आपके डिफाइन किए जाते हैं, तो वो हमारे सिलेबस में यहाँ पे नहीं है, वो आपकी मेटलर्जी में आते हैं, लेकिन मेटलर्जी चैप्टर को थोड़ा सा आ, कम किया हुआ है, है ना। तो कहीं ना कहीं वहाँ पे आपको अगर पढ़ने को मिलेगा तो बिल्कुल बताएंगे, सिलेबस के अंदर होगा। लेकिन बेटा आपका यहाँ पे जो जेईई मेंस से एडवांस से अभी क्वेश्चन आप पूछने बंद कर दिए हैं, तो बाकी जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है उस पर चलते हैं। तो बेटा extraction of ALKALI METALS की बात करते हैं तो बच्चों यहाँ पे आपको जो भी सॉल्ट मिलते हैं बच्चों वो कैसे मिलते हैं, एम एक्स टाइप मिलते हैं, ठीक है। तो बेटा एम एक्स टाइप अगर आपका सॉल्ट है यहाँ पे ALKALI METALS का, तो बेटा वहाँ पे हम इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस को अप्लाई करेंगे। इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस बच्चों इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हम लोगों ने पढ़ रखा है, ठीक है।
तो यहाँ पे बच्चों एल आई सी एल को लेकर मैं पहले डिस्कस करूँगा। L I C L is very very important. क्यों? क्योंकि बच्चों डिफरेंट स्टेट के अंदर एल आई सी एल डिफरेंट तरीके से बच्चों इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस को सपोर्ट करता है। तो बच्चों मैं सबसे पहले बताऊंगा लिथियम को अगर बच्चों आपको एक्सट्रैक्ट करना है तो सबसे पहले बच्चों क्या करना है, पहला बेटा टू स्टेप फॉलो करता है। पहले स्टेप होता है preparation of L I C L from the ore. तो जो बेटा लिथियम के आपके ओर हैं, ठीक है, तो लिथियम के ओर से सबसे पहले बच्चों इसको अपन को क्या करना है, आपको, आपको रिलीज करना है। मतलब लिथियम के अगर ओर की मैं बताऊं तो लिथियम के बच्चों एक इंपॉर्टेंट आपका ओर रहता है, that is the L I A L S I two O six, ठीक है। What is this? This is a spodumene करके बोलते हैं बेटा। स्पेलिंग आप यहाँ पे एक बार हम लिख देते हैं, S P O D U M E N E, ठीक है। तो ये बच्चों एक इंपॉर्टेंट ओर है। यहाँ से बच्चों हम क्या करेंगे, इसको हीट कर देंगे तो बच्चों यहाँ से एल आई सी एल बेटा आपके कैल्सिनेशन और रोस्टिंग टेक्नोलॉजी बेटा आप मेटलर्जी के अंदर डिस्कस की जाती है। तो यहाँ से बच्चों आपका ये जो कंपाउंड है आपका यहाँ से हम, अ, एल आई एक बच्चों कंपाउंड आपका और रहता है इसका लिथियम का और जिसमें बेटा बोलते हैं लिपिडोलाइट करके बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ से बच्चों क्या है, पहला पॉइंट फॉलो करना है preparation of L I C L from the ore. Next बच्चों पॉइंट क्या होगा, एल आई सी एल आपको मिल जाएगा। सेकंड पॉइंट होगा electrolysis of L I C L. Questions बच्चों आता है इलेक्ट्रोलिसिस से, तो इलेक्ट्रोलिसिस इज इंपॉर्टेंट, उस पर फोकस करेंगे, ठीक है। तो अब लिथियम क्लोराइड का जो इलेक्ट्रोलिसिस है वो बच्चों डिपेंड करता है लिथियम क्लोराइड की स्टेट के ऊपर। यहाँ से सुनना, लिथियम क्लोराइड की स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे बच्चों इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस अगर आपके aqueous state of lithium chloride का होता है, किसके बच्चों, aqueous state of lithium chloride का होता है, तो उस केस में बेटा आपके एनोड पे क्लोरीन गैस और ऑक्सीजन गैस आपकी प्रोड्यूस होगी, ठीक है। और जब एनोड की बेटा कैथोड की बात करेंगे तो वहाँ पे आपको लिथियम और आपका हाइड्रोजन आपको मिलेगा। तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, जैसे बच्चों हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे कि अगर आपका एक्वस फेज का लिथियम क्लोराइड होगा तो आपके एनोड पे बेटा क्या-क्या मिलेगा, एनोड के ऊपर बच्चों मिलेगा यहाँ पे आपको, uh, that is the oxygen gas and chlorine gas, और कैथोड पे आपको मिलेगा लिथियम मिलेगा, uh, क-, और आपको यहाँ पे हाइड्रोजन आपको मिलेगा, ठीक है, ओके। ये तो बच्चों एक्वस वाला फेज है। अगर सेकेंड फेज की बात करें, ऐसा यहाँ पे क्यों होता है, बिकॉज फिर आपको जो लिथियम मिलेगा कैथोड पे वो लिथियम फिर से आपके हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन करेगा वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, तो लिथियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा, ठीक है। और लिथियम हाइड्रोक्साइड पे चले जाएंगे तो फिर बच्चों आपको यहाँ पे, आ, हार्डनेस आपको मिलेगी, है ना। तो फिर यहाँ पे आपका ये प्रो-, पूरा प्रोसेस करेक्ट नहीं है, ठीक है। कोई लिथियम तो आपको मिला ही नहीं, लिथियम हाइड्रोक्साइड आपको फिर से मिल गया, तो हम एक्वस लिथियम क्लोराइड नहीं लेते हैं इसकी वजह से। तो फिर बच्चों हम लोग चूज करते हैं molten state of lithium chloride. तो ये बच्चों यहाँ पे हम एक्वस स्टेट ना लिखे, यहाँ बच्चों हम लिखते हैं मोल्टन स्टेट, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बच्चों एक्वस लिखा है, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वहाँ पे एक्वस ना होकर मोल्टन स्टेट होना चाहिए। अगर एक्वस वाला फेज होगा तो लिथियम हाइड्रोक्साइड आपको रिजल्टेंट मिलेगा, ठीक है। तो ये मोल्टन स्टेट रहता है एल आई सी एल का। तो जब मोल्टन स्टेट होगा तो मोल्टन स्टेट में बच्चों आपके एनोड पे बेटा मिलेगा क्लोरीन गैस और कैथोड पे बच्चों मिलेगा आपको लिथियम।
तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपका एक्वस, एक्वस लिथियम क्लोराइड होगा तो आपके एनोड पे मिलेगा ऑक्सीजन गैस और क्लोरीन गैस, और बेटा कैथोड पे मिलेगा आपका हाइड्रोजन गैस और आपको लिथियम। लिथियम बच्चों फिर से कन्वर्ट होगा वाटर मॉलिक्यूल सेक्शन करके लिथियम हाइड्रोक्साइड के अंदर। लेकिन अगर बच्चों मोल्टन स्टेट का होगा तो प्रॉपर रिएक्शन होगा बेटा, तो यहाँ पे आपको क्लोरीन गैस बेटा प्रोड्यूस होगी एनोड पे, और मोल्टन लिथियम आपको मेटल बेटा प्रोड्यूस हो जाएगा कैथोड पे, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो डिपेंड स्टेट पे डिपेंड करता है, इसको आपको ध्यान रखना है लिथियम क्लोराइड को। अब इसके बाद चलते हैं बच्चों कुछ और आपके प्रोसेस पे किस तरीके से हम करेंगे एक्सट्रैक्शन करते हैं सोडियम को लेके। तो सोडियम के लिए बच्चों बहुत ही एक इंपॉर्टेंट आपका प्रोसेस है, ठीक है, जिसको बच्चों बोलते हैं डाउन्स प्रोसेस, ठीक है। डाउन्स प्रोसेस से बच्चों हम लोग करते हैं यहाँ पे एक्सट्रैक्शन, किस तरीके से करते हैं देखो। तो सबसे पहले बच्चों क्या होता है डाउन्स प्रोसेस के अंदर सोडियम को बच्चों हम ऑब्टेन करते हैं बाय द इलेक्ट्रोलिसिस, ठीक है। यहाँ बच्चों जो आपका मिक्सचर होता है that is important point, ठीक है। तो डाउन्स प्रोसेस जब बच्चों फॉलो करते हैं तो इनिशियली आपको जो बच्चों NaCl के साथ बच्चों कुछ इम्प्योरिटीज़ मिलते हैं, like calcium chloride, like magnesium chloride. तो ये जो बच्चों इम्प्योरिटीज़ मिलती हैं यहाँ पे NaCl बच्चों एक्चुअली में कितना होता है, दैट इज़ अराउंड 40%, और जो यहाँ पे आपका CaCl2 होता है दिस इज़ अराउंड 60%, 60% आपका CaCl2 रहता है, ठीक है, और 40% रहता है सोडियम क्लोराइड फ्यूज्ड स्टेट के अंदर। फिर इसमें आपका जो कैल्शियम क्लोराइड को जो हम यूज कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, because to lower down the temperature. अगर सिर्फ आपका NaCl रहेगा तो NaCl के अंदर अगर आप एक्सट्रैक्शन करोगे तो जो आपका टेम्परेचर आपका रहता है that is around 1080 kelvin, ठीक है। तो इस टेम्परेचर को बेटा आपको डिक्रीज करने के लिए हम यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड को यूज़ कर देते हैं, और टेम्परेचर बच्चों आपका जो, आ, पहुँचता है दिस इज अराउंड 850 केल्विन, ठीक है। तो ये बच्चों यूज है आपका कैल्शियम क्लोराइड का। तो अब बच्चों जो प्रोसेस होगा आपके NaCl का, तो NaCl बच्चों आपका आयोनाइज होगा Na plus aqueous Cl minus aqueous के अंदर। कैथोड पे बच्चों क्या होगा, जैसे बच्चों हम लोग बात करते हैं, बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर, जरा याद करो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर मैंने आपको डिस्कस किया था क्या बच्चों कि वहाँ पे हम एक्सटर्नल सोर्स का यूज़ करते हैं। एक्सटर्नल सोर्स से बच्चों हम लोग क्या करते हैं, करंट को हम सप्लाई करते हैं, है ना, आपके पर्टिकुलर कैथोड और एनोड के ऊपर। जहाँ बच्चों आपको जो सॉल्यूशन रहता है, जो आपका सॉल्ट का इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन होता है, वहाँ बच्चों आपका आयोनाइजेशन प्रोसेस होता है, और आयोनाइजेशन प्रोसेस के थ्रू बच्चों वहाँ पे आपका ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होता है। और बच्चों जो कैथोड और एनोड होते हैं उन प्लेट पे जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आता है वो अकॉर्डिंग टू बेटा जो एक्सटर्नल सोर्स आपने जो बैटरी और जो सेल लगाई है उसके अकॉर्डिंग आपका चार्ज वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होता है। और फिर बच्चों आपका जो डिपोजिशन होगा वो आपके कैथोड पे आ, मेटल का होगा, एनोड पे कौन कौन सी गैस रिलीज होती है ये हमने डिस्कस किया हुआ था, मैंने जस्ट आपको रिवाइज कराया। तो बच्चों यहाँ पे कैथोड पे क्या होगा बेटा, सोडियम प्लस वन बच्चों जीरो में चला जाएगा, मतलब कैथोड बच्चों यहाँ पे आपका क्या हो रहा है रिडक्शन।
एनोड पे बच्चों क्या होगा आपका यहाँ पे ऑक्सीडेशन। वैसे भी बच्चों आपको पता है एनोड पर ऑक्सीडेशन, कैथोड पर रिडक्शन, बट बेटा साइन कन्वेंशन आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो अब यहाँ पे बेटा सोडियम ने जो सोडियम प्लस ने जो बच्चों इलेक्ट्रॉन्स को लिया है, ये बच्चों आपको क्लोरीन से बच्चों देखो दो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज हुए हैं। अगर बच्चों में ऐसी भी रिएक्शंस मिलती है सी एल माइनस से बच्चों C L releasing of one electron, लेकिन सी एल तो बच्चों को होता नहीं है, सेवन इलेक्ट्रॉन्स इसके पास होंगे, तो बच्चों इसको हम ट्वाइस कर लेते हैं, तो सी एल टू गैस आपकी रिलीज होगी एनोड पे, और कैथोड बच्चों आपका सोडियम जो जाएगा this is around ninety nine percent pure. तो इतनी अधिक प्योरिटी आपको मिल रही है, और क्लोरीन गैस आपको बाई प्रोडक्ट मिल रहा है डाउन्स प्रोसेस के अंदर, तो कितनी अच्छी बात है इंडस्ट्रियल पर्पज से। तो डेफिनेटली बच्चों Downs process is important. Now comes to potassium. तो पोटेशियम के बच्चों जब बात करते हैं तो पोटेशियम के अंदर भी बेटा हम लोग जो के ओ एच यूज करते हैं इट इज़ एक्चुअली फ्यूज्ड, ठीक है। फ्यूज्ड के ओ एच बच्चों यहाँ पे हम यूज करते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और के ओ एच बच्चों आयोनाइज होगा बेटा के प्लस एक्वस और ओ एच माइनस के अंदर। तो बेटा कैथोड पे रिएक्शन बच्चों क्या होगा आपका रिडक्शन, एनोड बच्चों क्या होगा ऑक्सीडेशन। आप चेक कर सकते हो बच्चों, यहाँ देखो बच्चों ध्यान से हाँ, कि पोटेशियम बेटा आपका इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट करेगा फ्रॉम एनोड, तो यहाँ से बच्चों इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव करेगा तो बेटा पोटेशियम में चेंज होगा, बेटा पोटेशियम आपका जो होगा वो कैथोड पे डिपॉजिट होगा, और एनोड पे बच्चों आपका क्या रिलीज होगा इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीजन गैस रिलीज होगी, वाटर मॉलिक्यूल्स भी फॉर्म होगा, और बच्चों अगर मैं बैलेंस करता हूँ फोर ओ एच माइनस तो आपके फोर इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से रिलीज होते हैं, ठीक है। ओके, बाद में हम लास्ट में बैलेंस कर लें कैथोड एनोड को, तो हम रेडॉक्स रिएक्शन बना लेते हैं उसकी बैलेंसिंग में। बस आपको प्रोसेस देखना जरूरी है कि किस तरीके से कहाँ पे एक्सट्रैक्शन हो रहा है। क्लियर है पॉइंट? कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों सल्फेट के ऊपर, जैसे बच्चों N A two C O three react with dilute H two S O four, तो बच्चों यहाँ से आपको मिलता है that is the N A two S O four. ऐसा क्यों? देखो बच्चों यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि आपका जो डाइल्यूट जो एच टू एस ओ फोर है आ, उसमें सबसे पहले क्या होगा कि बच्चों जो N A two C O three है, ये N A two C O three बच्चों ऑलरेडी आपका यहाँ पे सॉल्ट है, ठीक है। तो आपको जब पता है कि ये सॉल्ट बच्चों डाइल्यूट एच टू एस फोर की प्रेजेंस में आ रहा है, तो बेटा यहाँ पे डाइल्यूट का मतलब क्या है, वाटर मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। क्या बच्चों इसका मीन है वाटर मॉलिक्यूल्स। तो ये वाटर मॉलिक्यूल्स क्या कोई रोल प्ले करेगा? अगर N A two C O three के साथ वाटर मॉलिक्यूल्स आता है तो डिकम्पोजिशन नहीं होगा, बट अगर एच टू एस ओ फोर आएगा तो बच्चों ये डिकम्पोज करेगा, और बच्चों यहाँ से क्या होगा, ये सोडियम बच्चों सल्फेट के साथ जाएगा तो बच्चों बनाएगा N A two S O four और सी ओ टू गैस बच्चों मिली कार्बोनेट से। लेकिन बच्चों N A two S O four बच्चों आपका यहाँ पे एक्वस मीडियम रहेगा, डाइल्यूट फेज है, तो इसका मतलब बच्चों क्रिस्टलाइजेशन करता है और बच्चों टेन वाटर मॉलिक्यूल्स को लेके जाता है, ठीक है, और हार्ट फॉर्म बेटा डेवलप कर लेता है क्रिस्टलाइजेशन। नेक्स्ट, के टू सी ओ थ्री के साथ बच्चों में प्रीवियस ईयर के बेटा क्वेश्चन है ये, के टू सी ओ थ्री के साथ डाइल्यूट एच टू फोर आता है, तो बच्चों यहाँ से K two S O four ion exchange K two S O four बनेगा और बच्चों सी ओ थ्री जो कार्बोनेट वाला पार्ट है वो बेटा सी ओ टू को रिलीज कर देगा। लेकिन बच्चों के टू एस ओ फोर बच्चों ऑलरेडी बेटा यहाँ पे क्रिस्टलाइन फेज आपको मिल जाएगा ये। नेक्स्ट है बच्चों M G C O three plus dilute H two S O four, यहाँ से बच्चों मिलता है M G S O four, बेटा एक क्रिस्टलाइन करता है तो बच्चों बनाता है M G S O four dot seven H two O, ठीक है। तो बच्चों ये सेवन वाटर मॉलिक्यूल्स को बच्चों ये एब्जॉर्ब करता है और सी ओ टू गैस को रिलीज करता है। Now comes next reaction बच्चों है fourth reaction C A C O three plus dilute H two S O four, यहाँ से बच्चों बनता है C A S O four, C A बच्चों यहाँ से एस ओ फोर, यहाँ सी एस ओ फोर और बच्चों कार्बोनेट तो आपके सी ओ टू गैस रिलीज करेगा और बच्चों यहाँ पे आपका क्रिस्टलाइजेशन होगा तो बेटा बनता है C S O four dot seven H two O, ये बेटा आपका होता है जिप्सम। तो there so it is important reaction. तो जिप्सम का बच्चों फॉर्मूला क्या होता है C S O four dot seven water molecules. फिर बच्चों इसको हम वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे हीट कर देते हैं तो बच्चों यहाँ से मिलता है C S O four dot half H two O, it is called P O P, plaster of Paris, ठीक है, जिसको बच्चों हम लोग बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगर बच्चों आप और हाई टेम्परेचर पे हीट करोगे तो बच्चों हाफ वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर चला जाएगा और बच्चों आपको क्रिस्टलाइन फॉर्म मिलेगा, it is a C A S O four, ठीक है। तो ये, ये बेटा पी ओ पी का फॉर्म है, ये एनहाइड्रस फॉर्म है, क्लियर है। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन है प्रीवियस ईयर की, इसको मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। नेक्स्ट बच्चों आपका आज लेक्चर में ये फिनिश करता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर आपका जब भी डिस्कस होगा तो उसके अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज बेटा हम लोग ALKALI METALS के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you, thanks for watching.